गुरूपडी की बहाली पहले पूरी की जाएगी, तो अगर ऐसा होता है तो इसमें हजारों सीट खाली रह जाएगा, देश के छात्रों के साथ बहुत बढ़ा अन्याय होगा, अत्याचार होगा, इसलिए सरकार को भी चाहिए, रेल मंत्री को भी चाहिए, रेल मंत्राले को और रेल्बे भरती बोड को भी, कि अपने फैसले पे ओपनर विचार करे, और रेल्बे एंटी पीसी की बहाली पहले पूरी करे, वेटिंग लिस्ट भी दोनों में वेटिंग लिस्ट भी जारी होना चाहिए, तरकार ने आपको रिखतिया भेजी, केंद सकार ने, तो इसक तक ये बहाली पूरी नहीं हुई है, अभी भी ये बहाली परक्रिया धीन है, सरकार को और रेल्बे भरती बोड को इस परक्रिया को इस तरह से संपन करना चाहिए, बहाली की परक्रिया को, ताकि सीटे खाली न रहे, ऐसा नहों कि परक्रिया को इस तरह से कर दिया जाए, क कि हाजारो सीठ खाली रह जाए है और यूबा विरोजगार रह जाए है क्योज़ कि ये 2019 की वैकेंसी है और रेल्वेक की वैकेंसी पहले हर साल आती थी अब क्या है हर साल वैकेंसी भी नहीं आ रही है तो 2019 में जो वेकेंसी आई जितने सीटों पे वेकेंसी आई उतने सीटों पे बहाली पूरी होनी चाहिए लेकिन अभी कुछ खबरे आ रही है कि Group D की बहाली जो है पहले पूरी की जाएगी तो अगर ऐसा होता है तो इसमें 1000 सीट खाली रह जाएगा जो कि अगर Group D का पहले रिजल्ट फाइनल रिजल्ट दे दिया जाता है Group D की बहाली पूरी की जाती है और NTPC का बाद में रिजल्ट आएगा तो होगा क्या कि जो लोग Group D में जोइन कर लेंगे और उनका NTPC में भी रिजल्ट हो जाएगा और वो बिरोजगार हो जाएगे और सीटे खाली रह जाएगी तो ये देश के युवाओं के साथ, देश के छात्रों के साथ बहुत बढ़ा अन्याय होगा अत्याचार होगा इसलिए सरकार को भी चाहिए, रेल मंत्री को भी चाहिए, रेल मंत्राले को भी और रेल्वे भरती बोड को भी, कि अपने फैसले पे ओपनर विचार करे, और रेल्वे एंटी PC की बहाली को पहले पूरी करे, और उसके बाद ग्रूप D का final result जारी करे, इससे क्या होगा, कि ज लेकिन अगर पहले गुरूप D का रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट दे दिया जाता है, गुरूप D वाली को जोइन करा लिया जाता है, उसके बाद NTPC का रिजल्ट आएगा, तो जिनका गुरूप D में हुआ है, और उनका अगर NTPC में भी हो जाएगा, तो वो लोग D के हजारों पद खाली रह जाएगे, और इधर लाखो युबा विरोजगार रहेंगे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इस पे रेलवे भरती बोट को निश्चित रूप से सोचना चाहिए, कि आपनी जो वेकेंसी निकाली थी, तो वेकेंसी निकालने का मतलब यह था कि जित अगर उनका किजिए, उतने सीटों पे नौकरी दीजिए इवाओं को, और दूसरी तरफ वेटिंग लिस्ट भी दोनों में, एंटिपीसी और गूरूप डी, दोनों में वेटिंग लिस्ट भी जारी होना चाहिए, क्योंकि होता क्या है, बहुत सारे लोग जोइन भी कर ले देते हैं, रिजैन मार देते हैं, ऐसा पिछला रेकॉर्ड भी रेल्वे में देखा गया है, कि ग्रूप डी से एक दो मैना, तीन मैना के बाद बहुत से लोग नौकरी छोड़ देते हैं, उनका सेलक्षन अगर कहीं और हो जाता है, या किसी और बज़ा से भी, तो वैसी प प्राफधान करें, ताकि सीटे खाली नहर हैं, तो सरकार को, केंदर सरकार को, रेल मंत्री जी को, रेल मंत्रा लेक और रेलवे भरती बोर्ड को इस पर गमभीरता पुर्वक विचार करना चाहिए, कि बहाली की परकिर्या आप इस तरह का बना ये, इस तरह से बहाली किजि ताकि सीटे खाली ना रहे इसके लिए आप वेटिंग लिस्ट भी NTPC और ग्रूप D दोनों में वेटिंग लिस्ट भी जारी करने का प्रावधान किजिए और पहले ग्रूप D, रेलबे ग्रूप D की बहाली को संपन किजिए उसके बाद NTPC का फाइनल रिजल्ट प्रकासित किए ताकि सीटे खाली ना रहे इसलिए आप जितने भी रेलबे अभियरती हैं आपसे भी याग रख कर रहे हैं कि आप अपने हक और अधिकार के लिए अवाद उठाइए और सोशल सैट्स पे कम से कम फेस्बूक हुआ, ट्विटर हुआ, यूटूब हुआ, उस पे आप अपने हक और अधिकार की अवाद उठाइए और माम कीजिये कि रेलबे ग्रूप D का फाइनल डिजर्ट पहले आए, रेलबे ग्रूप D की बहाली को पहले संपन किया जाए, उसके बाद NTPC का फाइनल डिजर्ट जारी किया जाए, और दोनों में वेटिंग लिस्ट जारी किया जाए, धन्यवाद